हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आइए सीखते हैं class 10th की poem a tiger in the zoo, चिड़ियाघर में एक बाघ, जिसके कवि हैं लेस्ली नूरिस। आइए देखते हैं before you read. This poem contrast a tiger in the zoo with a tiger in its natural habitat. This poem या कविता कंट्रास्ट का मतलब तुलना की गई है A Tiger एक बाघ से इन द जू जो चिड़ियाघर में है, विद अ Tiger और उस बाघ के साथ में, इन इट्स नेचुरल हैबिटेट्स जो अपने प्राकृतिक वासस्थान पर रहता है अर्थात जंगल में रहता है। इस poem में एक बाघ की तुलना उस बाघ से की गई है जो चिड़ियाघर में रहता है तथा उस बाघ से की गई है जो जंगल में रहता है। नेचुरल हैबिटेट का मतलब है अपने प्राकृतिक वास स्थान। This poem moves from the zoo to the jungle. यह कविता मूव्स फ्रॉम द जू, चिड़ियाघर की ओर मुड़ती है, टू द जंगल, जंगल से। अर्थात यह कविता पहले चिड़ियाघर के बारे में आपको बताया जाएगा जो बाघ रहता है चिड़ियाघर में, और यह कविता उसके बारे में बताया जाएगा जो जंगल में बाघ रहता है। And back again to the zoo, और वापस फिर चिड़ियाघर के, चिड़ियाघर में रहने वाले बाघ के बारे में बताया जाएगा। Read the poem silently once, एक बार कविता को शांतिपूर्वक पढ़ते हैं। And say which stanzas speak about the tiger in the zoo, और बताते हैं कि कौन सा स्टैंजा में उस बाघ के बारे में बताया गया है जो चिड़ियाघर में रहता है। And which one speak about the tiger in the jungle, और कौन से स्टैंजा में जंगल में रहने वाले बाघ को बताया गया है। तो ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं विद्यार्थियों। देखिए पहले स्टैंजा में बाघ के बारे में बताया गया है जो जंगल में नहीं बल्कि चिड़ियाघर में रहता है। तो देखिए क्या लिखा है, ही स्टॉक्स, ही का मतलब वह, ये बाघ के लिए ही पर्सोनिफिकेशन यहाँ पे यूज किया गया है। स्टॉक्स वह चलता है, स्टॉक्स माने चलना, इन हिज विविड स्ट्राइप्स अपने स्पष्ट पट्टियों में, स्ट्राइप्स माने पट्टियां, विविड माने स्पष्ट। विद्यार्थियों जानवर जो बाघ के बारे में बताया जा रहा है, बाघ के बॉडी पर यानी उसके शरीर पर साफ पट्टियां बनी होती हैं, उनको कहा गया है vivid stripes. The few steps कुछ कदम, ऑफ his cage अपने पिंजड़े के, केज माने पिंजड़ा, ऑन पैड्स, पैड्स का मतलब पैर, बाघ के पैरों को यहाँ पैड्स कहा गया है। ऑफ वेलवेट क्वाइट, वेलवेट माने मुलायम, क्वाइट माने शांत, in his quiet rage, quiet माने शांत, रेज माने गुस्सा। तो क्या लिखा है, he strikes in his vivid stripes the few steps of his cage. बाघ जो कि पिंजड़े में कैद है वह कुछ कदम चलता है, क्योंकि पिंजड़ा जितना बड़ा होता है उसके अंदर ही बाघ वह चल पाएगा। कुछ कदम चलता है on pads of velvet quiet, और उसके जो पैर हैं वे बहुत ही कोमल हैं एवं शांत अवस्था में चलता है। इन हिज क्वाइट रेज, और उसका जो गुस्सा है, रेज का मतलब गुस्सा, और उसका जो गुस्सा है वह बहुत ही शांत है। तो इस स्टैंजा में कवि उस बाघ के बारे में बता रहा है जो चिड़ियाघर में कैद है, यानी पिंजड़े में कैद है। वह वह उसके शरीर पर क्या है है और वह अपने कोमल पैरों से, दरअसल चिड़ियाघर में जो बाघ कैद है उसके मुलायम बहुत ही पास हैं, उसके जो पंजे हैं, पैर बहुत ही मुलायम हैं। वह बहुत ही शांत अवस्था में और अपने शांत गुस्सा के साथ पिंजड़े में कुछ कदम चलता है। अगले स्टैंजा में बताया गया है उस बाघ को जो जंगल में रहता है। He should be lurking in shadow. Lurking का मतलब होता है छिप कर शिकार करना, शैडो माने छाया में, स्लाइडिंग का मतलब धीरे धीरे खिसकना, थ्रो लॉन्ग ग्रास लंबी लंबी घास में, नियर द वाटर होल जहां पर पानी का स्रोत हो, where plump deer pass, plump माने मोटे तगड़े, डियर माने हिरन, पास आते जाते हों यानी गुजरना। तो कवि कहता है कि इस बाघ को कहाँ होना चाहिए, he should be lurking in shadow, उसे छिपकर शिकार करना चाहिए छाया में। स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, लंबी लंबी घास में उसे खिसकना चाहिए। नियर द वाटर होल, जहां पर जल स्रोत हो, यानी जहां पर पानी का स्रोत हो, वहां पर उसको लंबी लंबी घास में, घास की छाया में छिप कर शिकार करना चाहिए। वेयर प्लम डियर पास, जहां पर मोटे तगड़े हिरन आते जाते हों वहां पर उसको, उनको निशाना लगाना चाहिए, अर्थात छिप कर शिकार करना चाहिए। इस स्टैंजा में कवि बाघ को बताता है जो कि जंगल में रहता है। फिर से देखते हैं एक बार। He should be lurking in shadow, sliding through long grass near the water hole where plump deer pass. उस बाघ को, उस बाघ को जंगल में होना चाहिए जहां पर जल का स्रोत हो, लंबी लंबी घास हो, उसकी छाया में उसको खिसकते हुए मोटे तगड़े हिरन का शिकार करना चाहिए।
देखिए अगले पैराग्राफ में भी कवि बाघ के बारे में बता रहा है जिसको जंगल में होना चाहिए। He should be snarling around houses. Snarling का मतलब होता है दहाड़ना या गुर्राना, अराउंड हाउसेज घरों के आसपास, एट द जंगल एज जंगल यानी जंगल के एज माने किनारे। Baring his white fangs, white fangs माने सफेद दांत, फैंग्स माने दांत होता है, हिज क्लास अपने पंजे, टेरराइजिंग का मतलब होता है डराना, विलेज माने गांव वालों को। तो कवि कहते हैं he should be snarling around houses at the jungle's edge, उसे जंगल के किनारे जो घर बने हैं वहां उसे दहाड़ना चाहिए। बेयरिंग हिज वाइट फैंग्स अपने सफेद दांतों को दिखाना चाहिए, हिज क्लास अपने पंजों को दिखाना चाहिए, टेरराइजिंग द विलेज और गांव वालों को डराना चाहिए। कवि कहता है इस बाघ को जंगल के पास में जो घर बने हैं उसके आसपास में दहाड़ना चाहिए और गांव वालों को अपने सफेद दांत तथा पंजों से डराना चाहिए। अगले स्टेंजा में विद्यार्थियों बाघ के बारे में बताया गया है जो चिड़ियाघर में कैद है। लिखा है but he is locked in a concrete cell, लेकिन वह लॉक है, लॉक का मतलब बंद है, in a concrete cell, concrete cell माने ईंट पत्थरों की दीवारों में, सेल का मतलब पिंजरा भी होता है, ईंट पत्थर से बना जो पिंजरा है उसमें वह कैद है। हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स, उसकी ताकत जो है वह पिंजड़े में कैद है। Stalking the length of his cage, stalking का मतलब चल रहा है, स्टॉकिंग धीरे धीरे चलना, द लेंथ, लेंथ माने जितनी भी लंबाई हो, ऑफ हिज केज अपने पिंजड़े की, यानी जितनी भी दूर अपने पिंजड़े में जा सकता है वह धीरे धीरे चल रहा है। इग्नोरिंग विजिटर्स, इग्नोरिंग का मतलब अनदेखा कर रहा है, विजिटर्स माने दर्शकों का। विद्यार्थियों इस क-, इस स्टैंजा में कवि कहता है कि लेकिन बाघ तो ईंट पत्थर से दीवार, ईंट पत्थर की जो दीवारें बनी हैं उसमें तो कैद है, हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स और उसकी ताकत पिंजड़े में कैद है। Stalking the length of his cage, वह अपने पिंजड़े में जितनी दूर जा सकता है वह जा, जा रहा है। इग्नोरिंग विजिटर्स और दर्शकों को अनदेखा कर रहा है। देखिए नेक्स्ट स्टेंजा फिर जो है जंगल के बारे में बताया जा रहा है, उस बाघ को जो जंगल में रहता है उस, उसको बताया जा रहा है कि he hears the last voice at night. He hears, वह सुनता है, द लास्ट वॉइस अंतिम आवाज, एट नाइट रात में, द पेट्रोलिंग कार्स आती जाती कारों की। देखिए जो बाघ जंगल में होता है वो क्या करता है, वह अपनी अंतिम आवाज सुनता है रात में, जो कारें आती जाती हैं। एंड स्टेयर्स, स्टेयर्स का मतलब घूर कर देखना, विद हिज ब्रिलियंट आईज अपनी चमकदार आंखों से, at the brilliant stars, brilliant stars चमकदार तारों को। तो वह अंतिम, अपनी अंतिम आवाज सुन रहा है रात में पेट्रोलिंग कार की, यानी आती जाती कारों की आवाज वह आखिरी आवाज रात में सुन रहा है। And stares with brilliant eyes, और वह अपनी चमकदार आंखों से एट द ब्रिलियंट स्टार चमकदार तारों को देख रहा है। बहुत ही प्यारी कविता है। इसको, इसके कवि हैं लेस्ली नूरिस, जो कि बताया है कि बाघ को नेचुरल हैबिटेट में ही होना चाहिए, यानी जंगल में होना चाहिए। वो कैद है जिस प्रकार से चिड़ियाघर में लोगों, लोग जो देखने आते हैं, विजिटर्स जो देखने आते हैं, उनको इग्नोर करता है, उसको भी आज़ादी चाहिए बाघ को। Thank you so much for being with us. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।